हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टुड़ी विद फिलोसोफर बाबा में हमने यूपियस यूपिय फो के दो इंपॉर्टेंट टॉपिक कंप्लीट कर लिये हैं जिनका नाम है इंटेस्ट्रिल रिलेशन्स एंड लेबर लॉस और उसके बाद स अब हम उसका एक तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट सक्षन है उसे कंप्लीट करने वाले हैं जिसका नाम है कंप्यूटर तो कंप्यूटर में तो ज्यादा डिफिकल्ट सवाल तो नहीं बनते हैं अगर प्रीवेस यर के कॉश्चन पेपर देखे तो उसमें केवल पोस्टे कि 4 या 5 वीडियो में कंप्यूटर हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो चलिए करते हैं हम आज के सशन के शुरुवात तो हम जानते हैं कंप्यूटर के बारे में तो कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ती जो हुई है वो कंप्यूटर शब्द से हुई है जिसका मतलब होता है ग प्योग जो है गड़ना करने तक यानि calculation तक ही सीमित नहीं रहे गया है बलकि हम इसके माध्यम से music, graphics, internet आधी कई अन छेत्रों में भे इसका प्योग कर सकते हैं और अब हम यह कह सकते हैं कि यह एक electronic device के जो data को accept करता है और एक descriptive way में step by step processing के बाद उसे information में बदलता है और output result दे है तो यह होता है हमारा computer और उससे related work की क्या है अब हम बात करते हैं कि computer की definition क्या है तो computer एक electronic device है जो किसी विशेवस्तु के बारे में data को बतार input लेता है और उस पर जरूरी operations कर एक नियत output प्रदान करता है मतलब कि यह हमारा है computer हमने इसमें कोई data दिया यानि input किया तो data हमन यह result देगा वो कहलाएगा output तो यह काम है हमारे computer का तो यह computer की basic deflation हो गई अब हम बात करते हैं computer के विकास के बारे में यह computer के types दे हुए हैं जैसे कि पहला है analog computer तो analog computer जो है analog computer में विद्धुत के analog रूप यानि भौतिक राशी जो लगातार बदलती रहती है का प्रियोग करते हैं इसकी गती जो है बहुत ही slow होती है इसकी गती बहुत ही slow होती यानि speed बहुत slow होती है और इस प्रकार के computer प्रचलन से बाहर हो चुके हैं एक साधारन घड़ी वाहन का गती meter यानि speedometer, voltmeter ये analog computer के example है अब हम बात करते हैं digital computer की, तो digital computer वो computer होते हैं जो digital technology का अनुसरान करते हैं इसमें microprocessor प्रियोग किया जाता है और जो एक second में करोडो निर्जेशों को करियानवित कर सकता है यहां binary value 0 और 1 के basis पे कारे करता है, 0 हो तो false और 1 हो तो true का signal प्रेशित करता है और ये signal discrete होते हैं इन्हें तीन स्रेडियों में बाटा गया है पहला है कि micro computer तो ये जो computer है ये सरवादिक छोटा computer होता है और इसमें arithmetic logical unit और central processing unit यानि CPU एक ही चिप में लगे होते हैं mini computer ये micro computer से अधिक छमतावान होते हैं और एक समय में कई प्रयोकताओं के उप्योग में आ सकते हैं क्रे 1 1976 में क्रे research company दोरा विक्सित किया गया था भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम 10,000 है तो ये याद रखने वाली चीज़ है कि भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन है तो ये परम 10,000 है अब हम बात करते हैं hybrid computer की तो hybrid computer ये digital और analog computer का कमिश्चरित रूप है इसमें गरना तथा processing के लिए digital रूप का प्रयोग किया जाता है जबकि input तथा output में analog संकेतों का उप्योग होता है इस तरह के computer का प्रयोग अस्पताल रक्षा छेत्र वा विज्ञान आदमे किया जाता है अब हम बात करते हैं कि history of computers computer का इतिहास क्या है तो computers का इतिहास पहले गरना के लिए प्रयोग लाई जाने वाली डिवाइसों में chemical डिवाइसे थी अब आएकस को पहला computer कहा जाता है बाद में Pascal, Lawrence, Jacob, Atos of Barry आदी ने कई डिवाइसे बनाई परन्तों किसी भी device में ना तो memory थी और 17 सताबदी में Charles Babes ने analytical और difference machine का आविशकार किया जिसमें memory डाली और machine के आविशकार से ही आधुने की युक की शुरुआ थी बाद में आज के सभी में computer में memory सबसे बड़ी quality हो गई है यानि विशेष्ता हो गई है इसी के कारण Charles Babes को computer का पितामा कहा जाता है एनि ये ए रथ हम electronic computer है यही से electronic computer का युक शुरू हो गया था तो अब हम बात करते हैं कि कितने generations में computer आया तो computer के 5 generation है तो पहली PD का computer है मुसकी बात करते हैं वो है 1940 से 1956 तक की तो जो पहली PD का computer थे इसमें vacuum tubes का प्रयोग किया गया इसमें machine language का प्रयोग किया गया और इसमें भंडारन के बड़े और अधिक और खपत करने वाले थे एनियेक, यूनिवैक तथा IBM का mark first इसके example है 1952 में Dr. Grace Hopper द्वारा assembly language के आविशकार से program लिखना कुछ आसान हो गया अब हम बात करते हैं second generation की तो वो है 1956 से 1963 तक तो इसमें क्या हुआ था इसमें निर्वात tube की जगा transistor का प्रयोग होने लगा और उसमें वो हलके छोटे और कम उर्जा खपत करने वाले थे इनकी गती बहुत ही ज़्यादा तेज थी और उसमें गलतिया होने की संभावना बहुत ही कम थी पंचकाड की जगा जुम्ब की भंडारन उपकरणों का प्रयोग किया गया जिससे भंडारन चमता और गती में व्रद्धी होई बैच ओपरेटिंग सिस्टम का आरंब किया गया सॉफ्ट वेयर में कोबोल यानि कॉमन बिजनेस ओरियंटेड लैंगविज और फोल्ट्रॉन जैसे हाई लैंगविज का विकास IBM द्वारा किया गया इसमें प्रोग्राम लिखना आसान हो गया अब जब थर्ड जिनरेशन के कंप्यूटर आये 1964 तो 1971 के बीच में तो इसमें ट्रांजिस्टर की जगा पर इंटिग्रेटिट सर्किट का प्रियोग होने लगा यानि की IC का इसमें सैकडो इलेक्ट्रोनिक उपकरण जैसे ट्रांजिस्टर प्रतिरोधक और कैपेसिटर एक छोटे चिप पर बने होते थे प्रारंभ में इसमावल स्केल इंटिग्रेशन और बाद में मेडियम स्केल इंटिग्रेशन का प्रियोग किया गया इस पिढ़ी के कंप्यूटर हलके कम खर्ची ले तीवर और अधिक विश्वस नहीं थे चुम्ब की ये टेप और डिस्क के भंदारन शमता में व्रद्धी हुई यानि रैंडम एकसेज मेमोरी के कारण गती में व्रद्धी हुई हाई लेंग्विज में पी एल वन और पासकल तथा बेसिक का विकास हुआ टाइम शेरिंग आउपरेटिंग सिस्टम का विकास हुआ हाडवेर और सॉफ्टवेर की अ यानि की DEC यानि Digital Equipment Cooperation द्वारा प्रथम व्यवसाई की मिनी कम्प्यूटर PDP-8 यानि Programmed Data Processor 8 का विकास किया गया ये थी 3rd generation के कम्प्यूटर अब हम बात करते हैं 4th generation के कम्प्यूटरों की तो 4th generation के जो कम्प्यूटर का टाइम है वो 1971 से 1989 तक का है तो इसमें LSI तथा VLSI चिप और Micro Processor के विकास से कम्प्यूटर के आकार में कमी तथा छमता में व्रद्धी हुए Micro Processor का विकास M.E. Hoff ने 1971 में 1971 में M.E. Hoff ने किया इससे विक्तिगत कम्प्यूटर का विकास हुआ चुम्बकिये डिस्क और टेप का इस्थान अर्दचालक मेमोरे ने ले लिया Random Access Memory की चमता में व्रद्धी से कारी अत्त तेवर हो गया उच गती वाले कम्प्यूटर नेटवर्क जैसे LAN एवं WAN का विकास हुआ यानि Local Area Network और यानि Wide Area Network ये था LAN Local Area Network ये था WAN Wide Area Network उसके बाद समानांतर Computing तथा Multimedia का प्रचलन प्रारंब हुआ 1981 में IBM ने Micro Computer का विकास किया जिसे PC कहा गया Software में Graphical User Interface के विकास ने Computer के उपयोग को सरल बना दिया Operating System में MS-DOS, Microsoft Windows तथा Apple Operating System का विकास हुआ High Language में C भासा का विकास हुआ जिसमें Programming Easy थी High Language में मानिकी करण किया गया ताकि किसी Program को सभी Computer में चलाया जा सके अब हम बात करते हैं 5th Generation की जो इसमें नहीं लिख दिया है PDF में 5th Generation का जो Computer है वो 1989 से लेके अब तक है तो इसमें क्या था? इसमें ULSI यानि की ULSI यानि की Ultra Large Scale Integration के विकास से करोणों electronic को करणों को चिप पर लगाया जा सका Optical Disc जैसी CD के विकास ने भंडारर छेतरे में क्रांती लाद दी Networking के छेतरे में Internet, Email तथा www.w.w. यानि World Wide Web का विकास हुआ सूचना प्रद्योगी की तथा सूचना राजमार्गी की अवधारणा का विकास हुआ नए कंप्योटर में क्रत्रिम ग्यान चमता डालने के प्रयास चल रहे हैं ताकि कंप्योटर परिस्थितियों के अनुकुल स्वयम निर्णाई ले सके Magnetic Bubble Memory के प्रयोख से भंडारर चमता में व्रद्धी हुई Portable PC और Desktop PC ने कंप्योटर को जीवन के लगभग प्रत्येक छेतर से जोड़ दिया तो ये थे हमारे Generations of Computer के तो अब हम बात करते हैं Characteristics of Computers यानि कि कंप्योटर के क्या गुण होती है तो पहला इसका Characteristics है वो है इसकी Speed Computer एक बहुती तीवर गती से कारी करने वाला जो है बहुती तीवर गती से कारी करने वाला Electronic Device है जो किसी निर्देश को पल भर में क्रियानवित करता है या किसी कारी को Second के एक भाग समय में ही हल कर देता है जबकि उस कारे को एक विक्त एगर करे तो घंटे तक कई घंटे लग जाएंगे उसको Solo करने में और ये जानकर आपको हैरानी होगी कि एक Computer एक Second के समय में एक Million या उससे भी अधिक निर्देशों को क्रियानवित कर सकता है दोसरी इसकी Characteristics क्या है वो है Accuracy इसमें क्या है Computer बिना कोई गलती कि ये पूरा सही सही गणनाय कर सकता है इसकी Accuracy बहुत ही जादा है जिससे ये कभी भी कोई गलती नहीं करता और सभी गणनाओं में उसी Accuracy की तरह कारे करता है Computer में कोई गलती तभी आ सकती है जब विक्ति द्वारा गलत इन्पुट या निर्देश दिये गए हो यानि कि आप जब कोई गलत इन्पुट या निर्देश दोगे तो ही Computer में Error आएगा वरना वो Accuracy के साथ आपको Data प्रोवाइट कराएगा Output के Form में इसकी अगली विशेष्टा है Deligance Computer किसी भी कारे को बिना ठके लगातार कारे कर सकता है इसे भी किसी प्रकार की ठकान या कमजोरी कभी नहीं होती है जिससे या किसी कारे को बिना किसी रुकावट या गलती के लगातार कर सकता है computer के इस छमता की वज़े से मानो कार्यों में काफी विकास हुआ है जैसे हम लोग as a human है काम करते करते ठक जाते हैं और जब ठकान में हम कोई काम करते हैं तो हमसे कोई ना कोई गलती होने की probability बढ़ जाती है लेकिन computer के साथ ऐसा नहीं है क्योंकि वो एक machine है और वो बिना ठके लगातार कई घंटों तक काम कर सकती है तो इस तरह से computer जो है मानोवी चेतर में काफी ज़्यादा इसने मानो की करकार्यों को करने में काफी ज़्यादा इसका विकास हुआ है और इसने बहुत तेजी दिखाई है अगली इसकी characteristics है इसकी storage capacity computer में किसी भी प्रकार के data या information को इसके memory में store कर सकते हैं computer में magnetic media storage होते हैं जो अत्यदिक मातरा में data या सूचनाओं को permanent सुरचित रखने की सहुलियत देते हैं जैसे hard disk, floppy disk, optical disk इत्यादी जिन की मदद से आप कोई data किसी एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हैं जैसे कि आप use करते हैं pin drive का, pd का तो same चीज है इसका अगली है versatility computer के एक बहुत अच्छी विशेस्ता इसकी विविधिता है जो एक ही समय में कई कारे कर सकता है जैसे अपने document drafting के दौरान गाने सुनना, कोई page प्रिंट करना यह user पर निर्भर करता है कि वह computer system पर किस तरह का कारे कर सकता है क्योंकि यह बिल्कुल अलग-अलग तरह के कारे करने में सक्षम है अब हम बात करते हैं basic applications of computer की तो सबसे पहला तो इसका word processing में प्रियोग होता है word processing के दौरा हम अपने direct dynamic कारे को आसानी से कर सकते हैं जैसे later typing resume में तयार करना आदी computer सुता ही spelling एम grammatical गलतियों को सुता ही सुधार देता है यदि document के content repeat होते हैं आपको पुना type करने की आवशक्ता नहीं होती है आप अपने document को जिस पर आप कारे कर रहे हैं आसानी से अपनी आवशक्ता के अनुसार format कर सकते हैं bank में present time में net banking बहुत ही जादा popular हुआ है जादा तर लोग अपने banking कारे जो है net banking के थ्रू करते हैं net banking के थ्रू आप एक पैसे का जो amount होता है उसका transfer एक खाते से दूसरे खाते में कर सकते हैं bankों में होने वाले रोजमर्रा के जो work है वो computer के लेंदेन की सहता से ही किये जा सकते हैं अब इसका अगला use क्या है internet internet के माध्यम से आप अपने computer को भारत था विश्यो के किसी अन्य computer के साथ जोड़ सकते हैं यह एक वैश्यक प्रनाली है computer network को आप आपस में जोड़ने की इसका जो arm हुआ थो वो 1970 और 1980 के दशक में हुआ था internet के माध्यम से आप अत्यथिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और यह एक library से हम इसकी comparison कर सकते हैं इसके माध्यम से आप सोचनाओं को बहुत तेजी से access कर सकते हैं email के through आप कुछ ही समय में हजारों mail दूर बैठे विर्थिक को संदेज भेग सकते हैं जैसे आप आजकल email का use करते हैं आजकल जितनी exam होती है email पे ही आपको admit card की सुविधाय प्रोवाइड करा देती हैं कई सारी चीज़े आप email के through कर सकते हैं Hospitals में क्या use है इनका Hospital में computer के माध्यम से ही अपने patients के records की जानकारी ले सकते हैं जैसे कि patient का नाम क्या है बीमारी क्या है ये चीज़ अब हम बात करते हैं digital video या audio composition की तो इसमें computer के दौरा हम किसी भी प्रकार के audio या video को compose कर सकते हैं या edit कर सकते हैं जैसे कि इस टाइम पर हम ये video बना रहे हैं तो हम समझ लीजी mobile भी एक computer की तरह ही है तो हम इसमें audio video दोने चीज़े को इत्रू आपको हम knowledge दे रहे हैं अब क्या है आप video calling, chatting, email आदि से परिचित होंगे computer के दौरा आप video calling, chatting, email के माध्यम से एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं desktop, publishing सभी किलिए उप्योगी package है इसके माध्यम से आप designing से संबंधित कारी को कर सकते हैं present time में इसके माध्यम से किताबों की design, greeting card, marriage card, brochure, magazine ये सभी संबंधित कारी किये जाते हैं अब हम बात करते हैं टेली communication के छेतर में तो इसमें देखेंगे कि mobile phone के अंदर software मौजूद रहता है जिसमें customer का detail मौजूद होता है present time में mobile phone के दोरा आप किसी भी स्थान का location देख सकते हैं वहां तक पहुँचने के mark को देख सकते हैं आप हवाई ticket या real ticket को mobile phone के दोरा सुरच्छित कर सकते हैं आप SMS भेचकल railway ticket के PNR की स्थिती जान सकते हैं इसके अलावा computer का उपयोग रक्षा, e-learning, चिकत सकिये, विज्ञान, खेल, प्रमारपत्र, ATM, मशीन, रोबोटिक्स, न्यूस चैनल में मौसम अनलिटिक्स इत्याद में किया जा रहा है अब हम बात करते हैं components of computer system computer system component में कई तरह के component होते हैं जो एक computer को उसका कारे करना संभो करते हैं वह कुछ इस प्रकार हैं जैसे keyboard, mouse, monitor, RAM, hard disk, speaker और भी बहुत कुछ अब हम बात करते हैं कि CPU क्या होता है Central Processing Unit क्या होती है हम CPU के बारे में जानते हैं तो processing device चौथे generation के computer में processing device के रुप में उप्योग किया गया है इसमें लाखों circuit लगी होती है एक complete cycle को count करने के लिए motherboard पर एक clock लगा होता है जो की frequency को count करता है data या instruction input device द्वारा processor की तरह processing के लिए किया जाता है और processor उसे process करके information के रुप में output device पर result दे देता है यहाँ पूरा कार्य एक cycle में होता है पूरी processing processor के अंदर होती है और processor के तीन भाग होते है पहला होता है arithmetic logic unit यानि ALU यह computer जो ALU है यह CPU का main part होता है जो की तारकीक एवं अंकगड़ती कारी को process करता है जो भी user के द्वारा बतौर input दिया जाता है उन पर जरूरी operations कर चाहे वो अंकगड़ती हो तारकीक हो memory unit को भीज देता है जहां से control unit की मदद से user द्वारा निर्देशित output media पर भेज दिया जाता है दूसरा part है इसका control unit जो की पूरे computer को control करता है यह data या instructions को analyze करके किस प्रकार की device को processing के लिए या output के लिए भेजना है यह सब कारी यहीं पर करता है अब अगला है memory unit इस भाग में control unit द्वारा निर्देशित task store होता है ताकि ALU को भेजा जा सके और पुना ALU से process होने के बाद output सूचना को तब तक store करता है जब तक control unit इसे उचित output media पर भेजने का निर्देश ना दे इसे register भी कहा जाता है जो की processing के समय data या information को अपने पास hold रखता है जो processing के दूसरे step में प्रियोग होता है यह बस कहलाता है आपने नाम सुना होगा ना computer में की बस क्या होता है तो बस का काम क्या होता है यानि बस एक data path या परिपत को कहते हैं जिसके माध्यम से data के processing के दौरान data को एक unit से दूसरे unit में भेजा जा सकता है अब हम बात करते हैं कि अब हम बात करते हैं input devices की तो input devices वो devices होती है जिसके थूरू हम computer को data या information देते हैं तो input devices में क्या आता है keyboard आता है, mouse आता है, visual display unit आता है तो keyboard क्या है? keyboard एक input device है keyboard क्या है? एक input device है इसके through हम program एवं data को computer में enter कर सकते हैं ये type writer के keyboard जैसा ही होता है इसमें alphabets, number, special keys, function की movement की arrow की page up, page down and home होती है जब एक की डबाई जाती है तब एक electronic signal उत्पन होता है और यानि ASC second जो keyboard encoder नाम के electronic circuit द्वारा detect किया जाता है अब हम बात करते हैं दूसरे input device mouse की तो mouse computer की सबसे महत्पूर pointing device है यह भी एक input device है mouse का प्रयोग sketches, diagrams, आधी draw करने में text को select करने में instruction देने आधी कारे के लिए किया जाता है mouse दो प्रकार का होता है, एक है mechanical, दोसरा है optical इसमें दो button होती है, left and right button, तीसरी button, scroll button भी optical mouse में ही होती है अब हम बात करते हैं, एक soft visual output device, अब हम बात करते हैं visual display unit की यानि की video क्या होता है, यानि की video क्या होता है, visual display unit क्या होता है या एक softy visual output device है और जिस पर output को देखा जाता है या technology के according दो प्रकार का होता है, पहला CRT, cathode ray tube CRT technology इसमें cathode ray tube लगी होती है, जो इसमें cathode किरने, flarence, screen पर गिरती हैं और deflect होकर picture बनाती है, यह दो प्रकार के होते हैं, पहला monochrome दूसरा color monochrome black and white picture दिखाता है और color इसमें तेन प्रकार के phosphorus जो की red, green और blue रंग होने के कारण color picture बनाता है अब हम बात करते है LCD की, यानि की LCD क्या होता है, LCD का मतलब होता है liquid crystal display, इसमें क्या होता है, LCD technology, liquid crystal display technology light को modulate करके picture बनाती है, thin film transistor matrix तो बनाती है परणटो matrix से light नहीं निकलती है, लेकिन light emitting diode में light यहां से निकलती है और picture quality काफी अच्छी होती है अब हम बात करते है other input devices की, तो उसमें scanner आ जाता है यह हमारा scanner आ जाता है, track ball आ जाती है, ठीक और उसके बाद joy stick आ जाती है, जिससे आप लोग ने बच्पन में बहुत सारा game खेला होगा फिर light pen आ जाता है, light pen का मतलब होता है कि जैसे इस समय हम आपको screen पर पढ़ा रहे हैं तो इस समय यह जो आप देख रहे हो ना, यह जो हम कर रहे हैं, red color से यह light pen के थुरूई हो पा रहा है, तो यह हो गया दोसरा OCR है optical character reader, तो यह एक तरह की input device है जो किसी paper पर अंकित alpha numeric action को पकड़ सकता है यहाँ text को low frequency light sources से detect किया जाता है यहाँ पर उत्सरजित प्रकास को dark area दोरा अफशोशित कर लिया जाता है जबकि bright area दोरा reflect कर दिया जाता है reflect की गई प्रकास को photo cell से दोरा प्राप्त कर लिया जाता है अगला है microphone यानि mic उसके बाद है barcode reader यह device barcode को electronic pulse में परिवर्थित कर computer में input करती है barcode एक तरह का code होता है जो light तथा dark बार के रुप में होता है आपने देखा होगा जब आप बड़े बड़े shopping mall में shopping करने जाते हो तो जब आप सामान खरी देते हो तो जब आप billing करने जाते हो तो वहाँ पर barcode scanner से वह barcode reader से वह barcode को read करते है फिर उसकी value को add करते है तो वह barcode होता है अब हम बात करते है MICR की यानि magnetic ink character reader या recognizer की तो यह भी एक input device है जो magnetic character को read करने के लिए use होता है ऐसे character bank check पर किये जाते हैं जिन्हें level MICR device के माध्यम से ही read किया जा सकता है तो यह हमारे कुछ input devices हो गए अब हम बात करते हैं output devices की तो output devices output क्या होता है output device का मतलब होता है वो device जो हमें computer को data input किया गया है जब वो हमें output के form में दे वो output device कहलाती है तो output device में printer आता है printer के भी कई पार्ट है जैसे कि impact printer, dot matrix printer, non impact printer और उसके बाद inkjet printer, laser printer और projector, projector plotter और speaker यह सारे output devices हैं इसकी detailing में नहीं जाएंगे खोगी full form ही पूचता है paper में और ज़्यादा कुछ नहीं पूचता है अब हम बात करते है computer memory की पिछले साल का अगर paper आप देखेंगे तो उसमें पूचा है कि RAM का full form है तो उसमें random access memory है फिर पूचा है ROM का full form है तो उसमें read only memory है तो हम उसी memory के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि computer memory होती क्या है तो computer की memory ही computer even calculator में अंतर बताती है computer के अंदर data store memory के अंदर होता है physical memory जो की chip drive disk होती है जिसमें data hold होता है virtual memory जो की सिर्फ physical memory को expand करता है computer memory दो तरह की होती है एक primary memory जो की computer के अंदर main memory कहलाती है ये दो प्रकार की होती है और दोसरी होती है secondary memory जैसे hard disk, optical disk, floppy disk आदी अब हम बात करते हैं primary memory की तो primary memory computer system की main memory होती है जो system के प्राथमिक कारी के लिए memory उपलबद कराती है जैसे RAM and ROM random access memory और read only memory यो दोना primary memory है हो सकता है paper में पूच दे की RAM और ROM है आप से नीच आप्शन में दे दे primary memory, secondary memory primary and secondary memory, none of these तो आप RAM and ROM को primary memory में ही टिक मारेंगे दूसरा है secondary memory तो secondary memory वो होती है जो data को store करने के लिए होती है इसमें data को store करते हैं और बाद में इसमें से इसमें save कर लेते हैं data को जैसे hard disk drive, magnetic tape, zip drive, इत्यादी अब हम बात करते हैं primary memory की random access memory की तो यह read write memory होती है जिसमें data temporary होता है जो की power supply कटते ही data मिट जाता है data randomly access किया जाता है और CPU से सीधा access करता है RAM दो प्रकार की होते हैं एक होता है SRAM जिसका मतलब होता है static random access memory SRAM प्राया इस्तिमाल होने वाले DRAM की तुलना में जादा तेज होता है यह static random access memory होती है इसकी speed DRAM से अधिक होती है computer में सामानेता या cache memory के रुप में लगी होती है यहां static तत्य का मतलब इस बात से है कि इसी DRAM की तुलना में रिफ्रेश करनी की ज़रूरत नहीं पड़ती है static random access memory cache memory की तरह ही उप्योग होता है जो CPU में बतौर L1, L2 और L3 cache के के रुप में पाई जाती है अब हम बात करते हैं DRAM की कि DRAM क्या होता है तो DRAM का मतलब होता है dynamic random access memory यहां यह personal computer में ज़्यादा इस्तिमाल होता है इसके कुछ प्रकार होते है यह dynamic random access memory होती है यह एक interval के बाद refresh होती है SD RAM की बात करते है तो यहां synchronic dynamic RAM होता है यहां एक नए तरह का dynamic RAM होता है जो तुलनात्मक बहुत तेज कारे करता है SD RAM वास्तों में CPU के साथ synchronize हो जाता है अब हम बात करते हैं DDR2 SD RAM की तो यह एक DRAM का प्रकार होता है जो SD RAM के तुलना में ज़्यादा तेज कारे करता है तो जो random access memory होती है वो volatile memory होती है और जो ROM होती है वो non volatile memory होती है जिसे read only memory कहते है तो computer में कुछ software के रूप में data chip में store रहता है यह chip memory होती है जिसके data को user सिर्फ पढ़ सकता है इसमें कोई changes नहीं कर सकता है इसलिए इसे read only memory कहा जाता है MOSC read only memory में निर्माता अपने बारे में लिखता है जैसे DIL के computer में on करने पर DIL का logo गो तथा अन्य company संबंधी जानकारी read only memory में store रहती है ROM के अन्य प्रकार है P-ROM, E-P-ROM, W-E-P-ROM, A-D-E BIOS यानि BIOS क्या होता है Basic Input Output System भी read only memory ही होता है अब हम बात करते हैं programmable read only memory की यानि P-ROM की तो यहार ROM का एक प्रकार होता है जिसमें ROM BIOS से संबंधित सोचना को केवल एक बार ही program किया जा सकता है जिसमें आगे कोई परिवर्ता नहीं किया जा सकता है अब हम बात करते हैं E-P-ROM की तो यह erasible programmable read only memory है यह एक विशिश प्रकार का PROM होता है जिसे पराबैंगनी किरन की मदद से मिटाया जा सकता है जब इसे एक बार erase कर दिया जाता है तो फिर इसे पुना प्रोग्राम किया जा सकता है अब हम बात करते हैं E-P-ROM की यानि electrically erasible programmable read only memory की तो यह भी PROM का एक प्रकार होता है जिसे electricity की मदद से erase किया जा सकता है और पुना प्रोग्राम किया जा सकता है अन्य PROM की तुलना में E-P-ROM में data power of K case में भी data को संजोए रखता है random access memory की तुलना में यह उतना तेज नहीं होता पर यह flash memory की तरह ही होता है अब हम बात करते हैं secondary storage devices की तो इसमें floppy disk होती है hard disk होती है यानि secondary storage devices में floppy disk होती है hard disk होती है अब हम बात करते हैं hard disk में component क्या होते है इसमें platter होता है, heads होता है, tracks होता है, sector होता है cluster होता है, cylinder होता है अब हम बात करते हैं optical disk की optical disk CD-ROM की यह भी paper में पूछा जा चुका है CD-ROM का full form क्या है तो इसमें optical disk या data storage का एक advanced technology है जिसमें data को laser beam के through read और write किया जाता है इसके लिए किसी move access arm और read write head की ज़रुरत नहीं होती क्योंकि laser beam electronically move हो सकती है data write करने के लिए laser beam disk के surface पर bit का mark बनाकर सोक्ष्म cavity बनाता है data read करने के लिए laser beam area को scan करता है यह यह भी कई प्रकार के होते हैं जैसे CD-ROM WORM यानि WOROM तो यह भी होता है तो यह write once read many even erisible optical disk होती है अब हम बात करते हैं write once read many disk के normal cd की बात करते हैं तो इस तरह के cd जिन पर केवल एक बार लिखा जा सकता है और कई बार read या access किया जा सकता है इस तरह के साधारन cd की storage चमता 700 MB तक होती है अब हम बात करते हैं re-write table optical disk की तो इस तरह के optical disk जिने erase किया जा सकता है और फिर से data उन पर write भी किया जा सकता है इनकी जो live होती है वो साधारन cd-rom से ज़्यादा होती है ये disk साधारन disk से थोड़े महंगे होते हैं अब हम बात करते हैं dvd की digital video disk की तो dvd को digital video disk या digital versatile disk कहते हैं जो साधारन cd-rom की तुलना में ज़्यादा data store करने की चमता रखते हैं जो साधारन रखते हैं 4.7 GB या विशेज सिस्तिती में 45-50 dB तक data store कर सकते हैं ये बिलकुल cd-rom की तरह दिखती है एक dvd को cd-rom drive से access या read नहीं किया जा सकता है क्योंकि इसमें pits होते हैं अब हम बात करते हैं USB thumb drive की ये USB thumb drive है ये pen drive के जैसा है इसे flash drive या pen drive भी कहा जाता है जो प्रचुर मात्रा में data को store कर सकता है data की अतिदिक मात्रा में सुरक्षित रखना हमेशा flash drive के चमता पर निरभर करता है या एक portable device होता है इसे किसी भी computer system में एक USB port के माध्यम से जोड़ देते हैं और data का लेंदेन कर सकते हैं या एक plug and play device होती है जो जिसे आप किसी भी system में बिना समय गवाए तुरंत इस्तेमाल कर सकते हैं इसलिए लोग इसे data traveler के नाम से भी जानते हैं यानि pen drive को क्या कहते हैं data traveler क्यों क्योंकि आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर इसे ले जा सकते हैं अब हम बात करते हैं concept of hardware and software की तो hardware और software का जो concept है वो computer के सभी parts जिने हम देख सकते हैं और हाथों से छू सकते हैं उन्हें hardware कहते हैं आधुने computer के hardware है motherboard, smps, video display unit, removal, media devices, secondary storage, sound card, keyboard, mouse printer और अन्य उपकरन peripherals हैं और software क्या होते हैं जिने हम कभी भी छू नहीं सकते हैं वो software कहलाते हैं software भी कई प्रकार के होते हैं application, software, system, software और फिर आजाती है हमारी programming language तो programming language क्या होती है इसमें computer केवल electronic signal को ही समझता है यानि binary language को ही समझता है इसमें 1 और 0 को ही समझता है 1 होगा तो true, 0 होगा तो false ये होती है इसकी language, programming language programming language भी दो टाइप की होती हैं high level language used by programmer जैसे की COBOL, PASCAL, C, C++, Java, NIT, etc low level और machine level language there is a translator to translate high level to low level and why से वर्सा तो ये होता है अब हम बात करते हैं compiler क्या होता है अब हम बात करते हैं compiler क्या होता है तो compiler एक utility program होता है जो system software के अंतर गताता है compiler किसी hard level language को low level language यानि machine level code में परिवर्तित कर देता है जिससे यहां असानी से execute हो जाती है एक compiler का कार्य किसी program के code को machine level code में परिवर्तित करने के साथ-साथ उस program से error और mistakes की भी जाच करना है अब हम बात करते है interpreter की interpreter क्या होता है तो interpreter भी compiler की ही तरह high level language को low level language में change करता है लेकिन यहां compiler से थोड़ा सा भिन है और यहां किसी program को line by line चेक करता है और वहां line सही होने की स्थिती में उसे execute होने के लिए भेज देता है और उसके आगे program code में कहीं गलती होने की स्थिती में सूचित करता है और program के running mode को break कर देता है यह 4GL language जैसे visual basic इत्यादी में इस्तिमाल होता है अब हम बात करते हैं computer का e-governance में क्या use है e-governance आखिर क्या होता है तो e-governance modern सोचना और संचार तकनीकी जैसे internet, local area, network, mobile आदि का एक application है जो सरकार दोरा इन्हें अधिक प्रभावी बनाने कुशल्टा बढ़ाने, service delivery को कारगर बनाने एवं democracy को promote करने के लिए तयार किया गया है यह government के लिए primary delivery models को निमन लिखेत रुपसी विभाजित किया जा सकता है जैसे कि government to citizen consumer इस model के इंतरगत consumer relation management के साथ business concept की strategy तयार की गई है अब हम बात करते हैं government to business इस model के अंतरगत सरकार एवं जनता के मति business information उपलबद कराने एवं business के संबद में सलाहा देने की online interaction विवस्ता है तीसरा है government to government यानि की government to government क्या है इसके अंतरगत सरकारी विभाग authority द्वारा अने सरकार विभागों से गैर विवसाइक संबन्द स्थापित किया जाता है government to employee यहां सरकार एवं कर्मचारी के मति महतुपूर्ण एवं प्रभावी online interaction है अब हम बात करते हैं multimedia and entertainment की तो multimedia जो होता है वो text, graphics, audio, video और animation का एक combination है आज के लगातार बढ़ते हुए तकनीकी योग में multimedia और entertainment जैसे शब्द प्राया एक दोसरे से जुड़े हुए है computer की दुनिया में multimedia और entertainment ने कांती मचा दी है आज कल यदि किसी के पास PC है तो उसके पास multimedia और entertainment होता ही है और इसके भीना PC की कलपना करना भी आज की डेटे में बेकार है अब हम बात करते हैं multimedia categorization की तो it is divided into two categories linear and non-linear linear active content progresses often without any navigational control for the viewer such as a cinema presentation non-linear uses interactivity to control progress as with a video game or self-placed computer based training multimedia presentations can be live or recorded live or recorded or recorded presentation में allow interactivity via a navigation system दोसरा है characteristics of multimedia तो इसकी characteristics क्या है multimedia के माध्यम से हम कई तरह के मनोरंजक टोल से से लाभानवित हो जाते हैं इनके कई feature होते हैं जैसे multimedia technology के माध्यम से कोई गाने या संगीत सुन पाते हैं जिन्हें आजकल किसी भी document page में web pages में embedded कर गीत संगीत सुना जा सकता है और इस technology के help से हम कोई भी video को कहीं भी आसानी से access कर सकते हैं जैसे कि हम YouTube video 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 नेवा मूव नोवा मूव जैसे कई web pages पर video stream का लुफ दिले सकते हैं और कुछ web pages जैसे musicindiaonline.com, raga.com इत्यादी पर संगीत सुन सकते हैं तो यह हो गया जैसे आज की data में YouTube बहुत जादा famous हो गया है इसके त्रूम कहीं भी video को access कर सकते हैं तो यह हमारा था computer का basic concept इसके आगे जादा computer में नहीं पोछेगा इसके आगे हैं जो हम देखेंगे वो है कि fifth generation के computer आने के बाद हम 21 वी सदी में किस तरह के computer यूद्ट कर रहे हैं और आने वाले समय में किस तरह के computer यूद करेंगे तो हम आगे इनके बारे में चर्चा करेंगे अगले वीडियो में अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे like, share करें और comment करके अपना feedback जरूर देते रहें ताकि हम अपनी content में और समझाने की level में और सुधार कर सके हमारे साथ वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहने के लिए धन्यवात और जो भी लोग हमारे चैनल के regular subscriber है या viewer है उन्होंने अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर ले और notification bell icon को click कर ले ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए तो वो आप तक सबसे पहले पहुँचे तो हमारे साथ वीडियो में बने रहन के लिए धन्यवात स्वस्त रहिए मस्त रहिए खुश रहिए जैहिन जैभारत